हेलो दोस्तों, तो uttar pathshala में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे 5 जुलाई से रिलेटेड उत्तराखंड राज्य के सभी इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में। और आज के नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर भी हमारे चैनल पे उपलब्ध हैं, तो उन्हें आप ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है दोस्तों तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मैक्सिमम लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी लोगों तक ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वे में उत्तराखंड की सारी न्यूज़ उन्हें मिल पाए। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे आईआईटी रुड़की के बनाए हुए यूनिसेवियर बॉक्स के बारे में, सरकार द्वारा बनाए गए देवस्थानम एक्ट पर हाईकोर्ट में हो रही चर्चा के बारे में, और नेपाली सीमा पर होने वाली तस्करी और नेपाल में उन सामानों के रेट के बारे में, और इसके अलावा भी काफ़ी कुछ है आज के करंट अफेयर में। उससे पहले दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको आंसर जरूर देना है पूछे हुए क्वेश्चंस का। तो हमने पूछा था कि अरब सागर में जो चक्रवात आया था उसका नाम क्या था, तो ज्योति भट्ट और साक्षी आर्या ने बिल्कुल सही जवाब दिया है और वो नाम है निसर्ग। तो जो निसर्ग है दोस्तों ये दिया गया है नाम बांग्लादेश के द्वारा। तो इसमें देखिए आप पढ़ सकते हैं, दरअसल हिंद महासागर के क्षेत्र में आने वाले तूफान के नाम आठ देश मिलकर तय करते हैं, जो हैं Bharat, Maldives, Bangladesh, Myanmar, Pakistan, Oman, Sri Lanka, Thailand. तो अब मैं थोड़ा सा इसमें आपको क्लियर करता हूं दोस्तों, जो नेमिंग होती है इससे इस बार का आपका क्वेश्चन लगभग लगभग आना तय है। एक क्वेश्चन चक्रवात से इस बार आपका जरूर आएगा। तो सुन लीजिए, regional specialised meteorological centre RSMC होते हैं दोस्तों, रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर्स होते हैं जो कि नेमिंग का काम करते हैं। अगर बात की जाए आरएसएमसीज की, तो रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर्स की कुल संख्या है छः दोस्तों, जिसमें से एक है इंडिया का आईएमडी। अगर आपको पता हो इंडिया का इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट भी एक आरएसएमसी है। और इस आरएसएमसी के अंदर उसके बाद क्या होता है दोस्तों, एक पर्टिकुलर एरिया के कुछ देश रखे जाते हैं। तो जो भारत है, मालदीव है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, पाकिस्तान है, ओमान है, श्रीलंका है और थाईलैंड है, ये पहले से इस आरएसएमसी में थे। सन 2018 में आप देखिए Iran, Qatar, Saudi Arabia, the UAE और यमन को भी इसमें जोड़ा गया है। तो 2018 से दोस्तों ईरान, कतर, सऊदी अरेबिया, संयुक्त अरब अमीरात और यूएई, यमन भी इसके क्या हैं, सदस्य हैं। तो अब कुल एक इंडिया प्लस 12 अदर कंट्रीज के साथ 13 देश कुल इस आरएसएमसी के अंदर आते हैं।
और अब जो है हिंद महासागर और अरब सागर में आने वाले चक्रवातों के नाम कुल मिलाकर तेरह देश तय करते हैं और इन तेरह देशों की पहले ही एक लिस्ट बन जाती है दोस्तों। पहले ही तेरह देशों की नेमिंग की एक लिस्ट बन जाती है और उसके हिसाब से लगातार नेमिंग की जाती है। जो निसर्ग है वो इस लिस्ट में पहला नाम है। तो इसके बाद अब अगली लिस्ट के नाम आते जाएंगे सीरियल वाइज, जैसे अगला नेम इंडिया से, उसके बाद अगला, उसके बाद अगला, इस तरीके से ये नेमिंग चलते रहेगी और ये लिस्ट पहले ही जमा हो जाती है। अगर आपको याद हो जो अम्फान था वो इससे पहली आरएसएमसी की लिस्ट का अंतिम नाम था और जो निसर्ग है वो नई लिस्ट का पहला नाम है। चलिए करंट अफेयर की बात करें तो ऊर्जा निगमों में पूर्व में जो फ्रीज किए गए थे सात सौ चौंसठ पद, उनमें जो भर्ती है दोस्तों उसको वित्त विभाग की मंजूरी मिल गई है। तो वित्त विभाग की मंजूरी मिल गई है और अब उस पर अपना काम जो है वो चलने लग गया है ऊर्जा निगमों का। तो देख सकते हैं आप, जल विद्युत निगम में पद तकनीकी ग्रेड, पद तकनीकी ग्रेड यांत्रिकी, पद प्रबंधक पर्यावरण, पद एई विद्युत यांत्रिकी, एई जनपद, पद पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास अधिकारी, जियोलॉजिस्ट, जेई विद्युत यांत्रिकी, जेई जनपद, कार्यालय सहायक तृतीय समेत कुल एक सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती ये है। और इसके अलावा कुल मिलाकर के सात सौ चौंसठ पदों पर जो भर्ती है वो है दोस्तों ऊर्जा निगम में जो पहले के फ्रीज हुए पद हैं उनमें। चलिए भारत नेपाल सीमा पर देखिए, पांगला से टनकपुर तक चौरासी किलोमीटर लंबी सीमा है और यहाँ कुल पैंतीस से अधिक नेपाली गांव हैं। बात की जाए आबादी की तो नौ हज़ार से ज़्यादा उनमें आबादी है और जो खाद्यान्न है, जो बाकी सामान है वो उनके लिए इंडिया से लेना ज़्यादा आसान रहता है। लेकिन क्या हुआ दोस्तों कि इस कोरोना के टाइम पे जो पुल हैं, झूला पुल, वो बंद हो गए और ख़ासकर नेपाल की तरफ से एक बयान भी आया था कि जो नेपाल में कोरोना फैला है दोस्तों उसके लिए इंडिया जिम्मेदार है। उसके बाद फिर इन झूला पुलों पर और फोकस किया गया और इन्हें ताला बंद किया गया है। तो अब इसके बाद हुआ क्या है दोस्तों, नेपाल में नेपाल में जो ये सटे बॉर्डर से सटे हुए गांव हैं इनमें प्राइस या रेट का बहुत ज़्यादा क्या हो गए हैं दोस्तों, बढ़ गए हैं और सामान की उपलब्धता भी जो है कम हो गई है। ऐसे में हो क्या रहा है, काली नदी को ट्यूब के सहारे पार कर भारत से नेपाल के इन गांवों में खाद्य तेल, नमक, चीनी और अन्य घरेलू उपयोग की वस्तुओं के साथ बीड़ी आदि की भी तस्करी शुरू हो गई है। अब दोस्तों ये जो तस्करी होती है ये पैसों के माध्यम से नहीं होती है। जब इंडिया से कुछ सामान नेपाल भेजा जाता है तो वहाँ से भी कुछ सामान लेकर के भारत आया जाता है। इस तरह वस्तु विनिमय के द्वारा ये तस्करी होती है। चलिए बात की जाए नेपाल और भारत के कुछ दाम के बारे में तो आप देख सकते हैं तेल रिफाइंड तेल है, भारत में सौ रुपये का बिकने वाला रिफाइंड तेल नेपाल में एक सौ अस्सी भारतीय रुपये में बिकता है। आपको ध्यान रखना ये एक सौ अस्सी जो नेपाल में है सॉरी दोस्तों, जो ये 180 आप देख रहे हैं नेपाल का, ये 180 रुपये भारतीय रुपये है। मोटा चावल आप देखिए बाईस रुपये इंडिया और चालीस रुपये नेपाल में बिकेगा। आटा एक सौ पचास रुपये का पाँच किलो का बैग भारत में तो 180 का नेपाल में। एक किलो नमक बारह का तो नेपाल में पच्चीस का। ये जो कीमतें हैं ये भारतीय रुपये में है, तो आप समझ सकते हैं सौ रुपये का आप अगर भारत से ख़रीद के तस्करी करते हैं तो आपको एक सौ बीस रुपये में आपको वहाँ, एक सौ तीस रुपये में आप वहाँ, एक सौ चालीस रुपये में भी आप वहाँ थोक में बेच सकते हैं उन दुकानदारों को। तो ऐसे में आपको बहुत बड़ा मुनाफा, बहुत बड़ा फ़ायदा इस तस्करी से होता है। इसीलिए भारत नेपाल के बीच में ये तस्करी एक कमाई का बहुत बड़ा जरिया है दोस्तों। नेपाल से भारत, नेपाल में दाल, तेल, चावल, कपड़ा, चीनी, बीड़ी ये सब भेजते हैं। और हम क्या लाते हैं दोस्तों नेपाल से? चाऊ चाऊ मैगी है और सिगरेट है, खुकुरी सिगरेट जो है, इन चीज़ों का नेपाल से भारत की तरफ तस्करी की जाती है। जो गांव है वो है छांगरू, तिंकर, दुमलिंग, हूती, सुनसेरा, राबला, काट, दारचूला और खल्ला। तो इन गांवों के लगभग 9000 आबादी इसी तस्करी के सामान के माध्यम से अपना गुजारा करती है दोस्तों। चलिए बात की जाए उत्तराखंड पुलिस में जल्दी ही जो है दोस्तों कई सारे पदों पर, कई सारी जगहों पर, कई सारी सेवाओं पर आउटसोर्स के द्वारा भर्ती होगी। एक तरीके से आप कहें कि पुलिस के अंदर कुछ गैर ज़रूरी या हम ये कहें लॉ एंड ऑर्डर से अलग जो चीज़ें होती हैं उनमें प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, उनको प्राइवेटाइज किया जा रहा है। कुछ निजी लोगों को कुछ आउटसोर्स के माध्यम से इसमें भर्तियां हो सकती हैं। तो ये जो प्रपोजल है दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से आया था और इस पर उत्तराखंड पुलिस ने रिपोर्ट जो है वो भेजनी है। इस रिपोर्ट में जैसे आप देख सकते हैं पासपोर्ट वेरिफिकेशन है, सीसीटीवी कंट्रोल रूम सर्विस है, पुलिस एग्जामिनेशन है। ऐसी सेवाओं के लिए पुलिस के अपने अंदर के आदमियों का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। ऐसे में आउटसोर्स के माध्यम से इन कामों के लिए आदमियों को रखा जा सकता है, जैसे passport verification, CCTV control room. तो दोस्तों CCTV control room service, police examination, इनके लिए प्राइवेट स्तर पर या हम कहें आउटसोर्स के माध्यम से भी पुलिस, उत्तराखंड पुलिस भर्ती कर सकती है। चलिए, कोरोना महामारी के संकट से निपटने के लिए हर कोई अपने स्तर के प्रयास कर रहा है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं आईआईटी रुड़की जो है दोस्तों, उसने क्या बनाया है, उसकी एक टीम ने एक स्टरलाइजिंग सिस्टम विकसित किया या सैनिटाइजिंग सिस्टम भी हम कह सकते हैं, वो विकसित किया है। तो laboratory of integrated nanophotonics and biometric, देख लीजिए laboratory of integrated nanophotonics and biometric ने एक डिसइंफेक्शन बॉक्स बनाया हुआ है दोस्तों। ये क्या है, एक तरीके से आप कह सकते हैं यूवी सैनिटाइजर ही है।
ये बनाया है दोस्तों, देख सकते हैं आप यूनिसेवियर नाम का। तो ये मेटल कोडेड एक विशेष रूप का हाईली रिफ्लेक्टिव जियोमेट्री वाला बॉक्स है। तो इसमें सैनिटाइज़र भी होगा दोस्तों, बायो सैनिटाइज़र भी होगा और एनी बैक्टीरियल एंटीवायरस परतें भी इसमें हैं। अगर कभी यूवी रेज नहीं भी होती हैं तो भी ये वायरस के संक्रमण को रोकेगा। इस तरीके से एक बॉक्स जो है वो बनाया गया है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं यूनिसेवियर का जो बॉक्स है इस तरीके से कुछ बनाया गया है। जो मॉल्स हैं जहाँ भीड़ भाड़ होती है वहाँ इनका निजी वस्तुओं के सैनिटाइज़र के रूप में उपयोग किया जा सकता है दोस्तों। तो दोस्तों सरकार ने जो है चार धाम देवस्थानम एक्ट पर अपना जो है अपनी राय और अपना जो भी उनका अपना मत है वो कोर्ट के सामने रख दिया है दोस्तों पूरी तरीके से। तो इसमें है क्या दोस्तों, वो कह रहे हैं कि ये किसी भी तरीके की धार्मिक स्वतंत्रता का कोई भी हनन नहीं करता है। ये सिर्फ इसलिए इसका जो विरोध किया जा रहा है क्योंकि ये पूरे रखरखावे का आय व्यय का हिसाब करेगा दोस्तों। और इसी बात के समर्थन में रूलेक संस्था भी जो है देहरादून की वो भी आ गई है। रूलेक संस्था ने भी सरकार का जो है सपोर्ट किया है और कहा है कि ये एक्ट पहली बार नहीं आया है, इससे पहले भी यहाँ आती रही हैं। तो ये एक्ट के बारे में थोड़ा समझते हैं दोस्तों। जो देवस्थानम एक्ट है ये क्या करेगा, एक देवस्थानम बोर्ड का सपोर्ट करता है। ये कहता है कि एक देवस्थानम बोर्ड बने जो चार धाम और कुछ प्रमुख मंदिरों का क्या करेगा, विनियमन करेगा, उसके सभी नियम कायदे कानूनों का रखरखाव करेगा। और इस देवस्थानम बोर्ड को अगर बनाया जाता है देवस्थानम एक्ट के अंदर, तो इसके जो हेड होंगे वो होंगे chief minister of the state, और उसके साथ ही इसमें क्या होंगे, कुछ जो गवर्नमेंट वर्कर्स हैं उनको रखा जाएगा इसमें, ना कि इसमें प्रायोरिटी पुजारियों को मिलेगी। तो दोस्तों इस तरीके का ये एक्ट है जिसका विरोध जो है पुजारियों के द्वारा किया जा रहा है। तो इस तरीके से देखिए 1899 में भी क्या हुआ था, हाई कोर्ट ऑफ कुमाऊं ने स्कीम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के तहत जो मैनेजमेंट है वो टिहरी दरबार को दे दिया था और धार्मिक क्रियाकलाप करने का जो अधिकार है वो रावल और पंडे पुरोहितों को दिया था। तो रूलक ने ये कहा है कि 1933 में दोस्तों मदन मोहन मालवीय जी ने भी क्या कहा था कि भ्रष्टाचार जो है वो इन मंदिरों में होता है, तो इसीलिए उन्नीस सौ उनचालीस में एक कानून बनाया गया था जो अभी तक चल रहा है। अब जो सरकार ये नया देवस्थानम एक्ट लेकर आई है दोस्तों, चार धाम देवस्थानम एक्ट, उसके खिलाफ जो केस किया गया है वो भी बीजेपी के नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने ही सरकार के खिलाफ किया है। तो बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने ही सरकार के खिलाफ केस करते हुए कहा है कि जो एक्ट है ये संवैधानिक है। अब आप देखें तो ये क्या कहता है कि ये कानून के संविधान के अनुच्छेद 25 व 26 के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के 2014 के आदेश का भी उल्लंघन करता है। चलिए 2014 का आदेश मैं आपको बताऊंगा।
आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे आर्टिकल 25 और आर्टिकल 26 क्या है, अनुच्छेद 25 और अनुच्छेद 26 क्या है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और मैं आपको अभी 2014 के एक आदेश के बारे में भी बताता हूँ। तो देखिए 2014 में सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका डाली गई थी सुब्रमण्यम स्वामी जी के द्वारा। तो उन्होंने पूछा था सरकार से, ये कहा गया था कि जो मंदिर हैं, चर्च हैं, मस्जिद हैं, क्या इनका जो क्रियाकलाप है, इनकी जो व्यवस्थाएं हैं, अपने हाथों में सरकार ले सकती है? तो कोर्ट ने कहा था कि देखिए वित्तीय व्यवस्थाओं में सुधार जरूर किया जा सकता है, लेकिन सरकार का काम मंदिर, मस्जिद, चर्च चलाना नहीं है। इसीलिए जो सरकार है वो मंदिरों का काम अपने हाथ में नहीं रख सकती है, जबकि बल्कि उसे क्या करेंगे, पुजारी और अन्य पदाधिकारी ही चलाएंगे। हाँ, सरकार पौराणिक मंदिरों का संरक्षण कर सकती है, विकास कर सकती है और जो मंदिरों की धनराशि है उसका दुरुपयोग ना हो इसके लिए वो पुजारी और अन्य पदाधिकारियों को ये काम दे सकती है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। तो अभी उसी के बारे में सुब्रमण्यम स्वामी ने ये केस जो है वो डाल दिया था। उन्होंने कहा था कि देखिए ये असंवैधानिक है और 2014 के सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश का हनन करता है। तो देखिए दोस्तों, रूलेट अगर संस्था की बात की जाए तो रूलेट क्या है, रूरल लिटिगेशन एंड एंटाइटलमेंट केंद्र। ये देहरादून में इसका एक हेडक्वार्टर है और ये एक दोस्तों एनजीओ है और ख़ासकर ये जो समाज में पिछड़े लोग हैं, जो समाज में ऐसा तबका है जो जहाँ तक विकास अभी तक नहीं पहुँच पाया है, उनके लिए काम करती है दोस्तों। बहुत सारे काम इसने किए हैं, बहुत सारे कैंपेन इस एनजीओ ने चलाए हैं। अगर आप गूगल में सर्च करते हैं रूरल लिटिगेशन एंड एंटाइटलमेंट केंद्र तो आपको इनके बहुत सारे काम देखने के लिए मिल जाएंगे, चाहे वो सीमेंट फैक्ट्रीज़ के अगेंस्ट हो, चाहे वो माइंस के वर्कर्स के लिए हो, चाहे वो किसी वर्करों के लिए हो, कार्य करने वालों के लिए हो। तो ये हुआ क्या था, 1970 के टाइम पे कुछ युवा, कुछ यूथ ने इस तरीके का एक इनिशिएटिव उठाया था जौनसार भाबर देहरादून एरिया में। वहाँ से धीरे धीरे ये बढ़ता हुआ आज एक बहुत बड़ा ग्रुप बन गया है दोस्तों। तो ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट current affairs जिसके बारे में हमने डिस्कशन किया दोस्तों। ऐसे ही रोज़ के current affairs देखने के लिए आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। आप हमसे फेसबुक में जुड़ सकते हैं, ट्विटर पे जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं, telegram पे भी जुड़ सकते हैं और यूट्यूब पे आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप UKSSSC या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमें इस नंबर पर मैसेज भेज सकते हैं, अपना नाम और अपना एग्ज़ाम। इस नंबर पर आप हमें अपना नाम और अपना एग्ज़ाम जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं वो भेज सकते हैं। इसके थ्रू आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में जुड़ने का एक मौका मिलेगा और व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर हम रेगुलर रूप से अपडेट करते रहते हैं और बहुत सारे पीडीएफ्स और स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं। तो आप अगर चाहते हैं तो हमसे व्हाट्सएप ग्रुप्स के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। So thank you, till next video.